दोस्तों, वीडियो की शुरुआत दो लाइनों से करना चाहूंगा कि पंजाब के मुंडे और दिल्ली के दिलवाले आईपीएल के दूसरे मैच में हैं भिड़ने वाले। कौन जीतेगा वो तो बाद की बात है, अगर आपको जीतना है तो आप इस वीडियो से एंड तक नहीं जाने वाले। हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रिंस है और आप देख रहे हैं फंटासी विनर्स। दोस्तों, आ चुका है आईपीएल 2024 का बड़ा मुकाबला जो खेला जाएगा पंजाब किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच। जहां पंजाब ने एक नया कप्तान जितेश शर्मा चुन लिया है, तो वहीं पर ऋषभ पंत की भी वापसी हो चुकी है। तो दोनों के बीच एक कड़ी टक्कर हमें देखने को मिलेगी। उस कड़ी टक्कर में हमको जीतनी है ग्रैंड लीग, या तो हमको 11 करोड़पतियों में अपना नाम लाना है या फिर 2 करोड़ रुपए पर अपना झंडा लहराना है। अगर आप चाहते हो कि मैं करोड़पति बनूं और dream11 पर ग्रैंड लीग जीतूं, तो ये वीडियो मैंने काफी मेहनत करके आप सभी के लिए बनाई है, एंड तक जरूर देना। साथ ही इस वीडियो में आपके लिए एक कमेंट गिव अवे भी है और आज आपको बताना है कि आज ऋषभ पंत कितने रन बना सकते हैं, क्योंकि बहुत दिनों बाद वापसी हो रही है। और इस कमेंट के लिए मैंने रखा है आपका डबल इनाम। मैं आपको दो सौ रुपए पे करने वाला हूं, यानी कि ग्रैंड लीग की चार एंट्रियां तो मैं अपनी तरफ से आपको दूंगा, जिसका जवाब बिल्कुल एक्यूरेट हुआ उसके लिए मैं पे कर दूंगा। तो जल्दी जाइए कमेंट कीजिए। साथ ही वीडियो शुरू करने से पहले आपके लिए बता दूं, अगर आप ग्रैंड लीग की बेस्ट टीम, प्राइम टीम पूरे आईपीएल की फ्री चाहते हो तो आ जाओ हमारे Telegram Channel पर। ये हमारा Telegram Channel है फंटेसी विनर्स, इसका लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, अभी जाइए उसे ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये आईपीएल 2024 का दूसरा मुकाबला है, पंजाब किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच ये मुकाबला खेला जाएगा। और ये जो मुकाबला है MYS international cricket stadium Mohali में खेला जाएगा। 23 अप्रैल दो बजकर तीस मिनट पर यह मुकाबला शुरू होगा। दोस्तों, अगर हम बात करें पिच रिपोर्ट की, मोहाली का जो स्टेडियम है इस पर आईपीएल का कोई भी मैच अभी तक नहीं खेला गया है, लेकिन मानी जा रही है कि बैलेंस पिच है और यहां पर बैटिंग के लिए मदद मिलेगी और पेसर्स को यहां पर ज्यादा मदद मिलेगी। ये यहां के लेटेस्ट स्कोर है जिसकी बात मैं आगे करूंगा। और यहां पर एवरेज स्कोर 150 170 का है, यहां पर हाईएस्ट 238 बन चुका है, लोएस्ट यहां पर तिरपन रन बना है। और यहां पर विकेट स्टेट्स आप देखिए, पिछले तीन टी ट्वेंटी मैच जो हुए हैं पेसर्स को 25 मिले हैं, स्पिनर्स को 15 विकेट यहां पर मिले हैं। और यहां पर दोस्तों टोटल जो मुकाबले हैं 24 खेले गए हैं, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम 14 बार, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम 10 बार जीती है। 150 से नीचे का स्कोर सबसे ज्यादा 13 बार बना है और 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच का स्कोर 3 बार, 170 और एक सौ नवासी के बीच का स्कोर 6 बार बना है और 190 प्लस का स्कोर 2 बार बना है। मुझे लगता है 170 और एक सौ नवासी के बीच स्कोर यहां पर बन सकता है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें हेड टू हेड की, पंजाब किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच 32 मुकाबले खेले गए हैं और दोनों बार 16-16 बार जीते, यानी कि बिल्कुल बराबरी का मुकाबला है। और पंजाब की हालत थोड़ी यहां पर ज्यादा बुरी है पिछले आईपीएल में, पिछले 5 मैचों से 4 हारे हैं, सिर्फ एक जीता है। दिल्ली में 3 हारे हैं, 2 जीते हैं, दोनों ही सेम कंडीशन में है। देखते हैं कौन बाजी मारता है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग 11 की और उनके प्लेयर्स के स्टेट्स की। आप देख सकते हैं इनके जो कैप्टन है वो जितेश शर्मा है, ये पहले से ही एडिटेड है, तो यहाँ पर शिखर धवन है और शिखर धवन और जॉनी बेयरस्टो करेंगे ओपन। इनके अलावा Prabhsimran, Liam Livingstone, Jitesh Sharma, Sam Curran, Harshal Patel और हरप्रीत बरार, कगिसो रबाडा, अर्शदीप सिंह, राहुल चाहर, ये होगी पंजाब किंग्स की पॉसिबल प्लेइंग 11। इंपैक्ट प्लेयर की दोस्तों अगर हम बात करें, इंपैक्ट प्लेयर में सिकंदर रजा हो सकते हैं, टाइड हो सकते हैं, हरप्रीत सिंह हो सकते हैं, नाथन एलिस और ऋषि धवन, इनमें से कोई एक इंपैक्ट प्लेयर में हो सकता है।
तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं सभी खिलाड़ियों के स्टेट्स की। दोस्तों शिखर धवन ओपन करेंगे, 217 इन्होंने मैच खेले आईपीएल के, 6617 रन बनाए हैं, 35 के एवरेज है, उनका सिलेक्शन परसेंटेज कम से कम अट्ठासी, नवासी, इक्यानवे परसेंट रहने वाला है। और हेड टू हेड 19 मैचों में पाँच सौ सत्तावन रन, इकतीस के एवरेज से रन बनाते हैं। सेकंड और फर्स्ट दोनों में अच्छा करते हैं, लेकिन रिसेंटली फॉर्म इनकी खराब है। अब शिखर धवन इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तो भाई साहब अगर आप ग्रैंड लीग की छह टीमें बना रहे हैं तो रिस्की जो टीमें होंगी आपकी एक या दो, एक या दो में इनको ड्रॉप करके चलना है, बाकी इनको आपको अपनी सेफ टीम में लेकर चलना है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इनके साथ जॉनी बेयरस्टो आएंगे दोस्तों, उनतालीस मैचों में बारह सौ इक्यावन रन, छत्तीस के एवरेज है, इनका सिलेक्शन परसेंटेज बावन परसेंट है। हेड टू हेड इनका काफी खतरनाक है, छह मैचों में इन्होंने दो सौ सत्रह रन बनाए हैं, छत्तीस के एवरेज से सेकंड में और फर्स्ट में दोनों पारियों में धमाल मचाते हैं। और इनका रिसेंटली फॉर्म भी काफी गजब है, तो इनको भी आपको टीम में रखना पड़ेगा। नेक्स्ट नाम है दोस्तों प्रभसिमरन का, 20 मुकाबलों में 422 रन बनाए हैं, 21 का एवरेज इनका। इनका सिलेक्शन परसेंटेज बेहद कम रहने वाला है, ग्रैंड लीग के मस्ट भी किए हैं, 12 परसेंट तेरह परसेंट इनका सिलेक्शन परसेंटेज होगा। हेड टू हेड इनका काफी ज्यादा खतरनाक है और रिसेंटली फॉर्म भी इनकी ठीक ठाक है। ग्रैंड लीग का मस्ट पिक प्रभसिमरन, इनको आपको ग्रैंड लीग में रखना है। बाकी आप जो आपकी वैसी टीम है जो आप एसएल के लिए बना रहे हो उसमें आप इन्हें छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट टाइम लियाम लिविंगस्टन का है, बत्तीस मैचों में आठ सौ अट्ठाईस रन, आठ विकेट भी है, सिलेक्शन परसेंटेज देख रहे हो तिरसठ परसेंट है। और इनका हेड टू हेड काफी गजब का, छह मैचों में एक सौ अठारह रन, तीन विकेट भी हैं और ये फर्स्ट इनिंग में फ्लॉप रहते हैं, विकेटें निकालते हैं लेकिन फ्लॉप रहते हैं। वैसे ऑलराउंडर की हैसियत से इनको आप रख सकते हैं, इनकी फॉर्म तो खराब है, किसी किसी टीम में इनको आप ड्रॉप भी करके चलना है। नेक्स्ट टाइम है जितेश शर्मा का, सैंतालीस परसेंट इनका जो है सिलेक्शन परसेंटेज है, लोग इनको भर भर कर ले रहे हैं, लेकिन मैं कहूंगा आज के मैच में इनको ड्रॉप करके चलो क्योंकि इनका जो फॉर्म है काफी ज्यादा खराब है। इनके साथ आएंगे दोस्तों सैम करन, इनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत हैवी है, चौरासी परसेंट है। छियालीस मैचों में छह सौ सत्तर रन बनाए हैं, बयालीस विकेट लिए हैं और ये बॉलिंग की हैसियत से खेलेंगे, बॉलर की हैसियत से खेलेंगे, वैसे तो ऑलराउंडर है। फर्स्ट इनिंग में इन्होंने दो मैचों में तीन विकेट लिए हैं, सेकंड इनिंग में पांच मैचों में पांच विकेट लिए हैं और बल्लेबाजी में ये कुछ खास करने वाले नहीं है, यहाँ पर मैदान पर विकेटें निकाल सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि नहीं आपको अगर छह टीम बना रहे हो छह में लेकर चलना है, इतने अच्छे इनका पिछला सीजन है गया भी नहीं था, किसी किसी में इनको लेना है, किसी में ड्रॉप भी आपको करना है क्योंकि इनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत हैवी है। अगर आप ड्रॉप करोगे और ये फ्लॉप हो गए तो आपकी टीम रैंक कर जाएगी, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट नाम है हर्षल पटेल का, इक्यानवे मुकाबलों में एक सौ ग्यारह विकेट, सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ नौ परसेंट है। जीएल का एक और मस्ट पिक है ये, ग्यारह मैचों में ग्यारह विकेट हेड टू हेड मिली है, तीन मैचों में चार विकेट, इनका परफॉर्मेंस तो खैर ऐसा ही है, लेकिन ग्रैंड लीग में इनको आपको लेना है। स्मॉल लीग में चाहे आप इन्हें ड्रॉप कर देना, लेकिन ग्रैंड लीग में इस बंदे को आपको अपनी टीम में रखना है। सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, अगर दो विकेट भी लेगा तो आपकी टीम नंबर वन पर रैंक करेगी, ये आपको याद रखना है। ग्रैंड लीग के मस्ट पिक साथ से साथ मैं आपको बता रहा हूं।
हरप्रीत बरार 28 मैचों में 18 विकेट, सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ एक विकेट। अगर पंजाब किंग्स बाद में बॉलिंग करती है तो हरप्रीत बरार आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक है। बाद में बॉलिंग करती है अगर तो आप इनको अपनी टीम में रख सकते हैं, क्योंकि बाद में बॉलिंग करते हुए इन्होंने तीन मैचों में पांच विकेट लिए हैं। अगर बाद में बॉलिंग की एक परसेंट सिलेक्शन परसेंटेज है, आपको किसी ग्रैंड लीग टीम में इनको जरूर ट्राई करना है। बाकी ने असल में आप ड्रॉप कर देना, कोई लेने की जरूरत नहीं है। कगिसो रबाडा तीन मैचों में सिर्फ एक विकेट है और इनका सिलेक्शन परसेंटेज सत्तर परसेंट है। दिल्ली के खिलाफ ये विकेट नहीं निकालते हैं। अब दिल्ली के खिलाफ विकेट नहीं निकालते हैं तो आपको क्या करना है, एक आध दो तीन टीम में रखना है और दो तीन टीम में इन्हें ड्रॉप भी करना है। नेक्स्ट नाम है अर्शदीप सिंह का, छह मैचों में चार विकेट है दिल्ली के खिलाफ। दिल्ली के खिलाफ ये भी विकेट नहीं निकालते हैं और सेकंड में तो ये वैसे भी विकेट नहीं निकालते हैं। अगर सेकंड बैटिंग करती है तो इनका सिलेक्शन परसेंटेज काफी हैवी रहने वाला है। अब जिस टीम में आप कगिसो रबाडा को ले रहे हो तो हरप्रीत इसको अर्शदीप को ड्रॉप कर देना, अर्शदीप को ले रहे हो तो कगिसो रबाडा को ड्रॉप कर देना। ऐसे इनको कॉम्बिनेशन बनाकर आपको चलना है। Last and final Rahul Chahar, selection percentage भाई साहब तीन परसेंट है। ग्रैंड लीग का एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक। उनहत्तर मैचों में पैंसठ विकेट है, नौ मैचों में आठ विकेट है हेड टू हेड में। रिसेंट फॉर्म चाहे कैसे भी हो, आप सेफ टीम में इन्हें ड्रॉप कर देना। बाकी ग्रैंड लीग टीम जो आप रिस्की टीम बना रहे हो, रिस्की टीम उसमें आपको लेकर चलना है। सिलेक्शन परसेंटेज तीन परसेंट है सिर्फ, एक दो विकेट ही मुझे लग रहा है निकालेंगे और आपको किसी ग्रैंड लीग टीम में जरूर ट्राई करना है राहुल चाहर को। स्टार्टिंग एंड डेथ ओवर्स की दोस्तों अगर हम बात करें तो Arshdeep Singh, Kagiso Rabada starting bowling कराएंगे, उनके अलावा हरप्रीत बरार भी आएंगे और सैम करन भी आएंगे। डेथ ओवर्स में राहुल चाहर कराएंगे, सैम करन कराएंगे, अर्शदीप और कगिसो रबाडा बॉलिंग कराएंगे। बात करें दोस्तों अगर हम प्लेयर बैटल की, शिखर धवन को खलील अहमद ने एक बार, कुलदीप यादव ने इनको दो बार और ललित यादव ने एक बार आउट किया है। वहीं प्रभसिमरन को खलील ने एक बार, मुकेश कुमार ने एक बार, अक्षर पटेल ने इनको एक बार आउट किया है। जॉनी बेयरस्टो को खलील अहमद ने एक बार, एनरिक नोर्जे ने एक बार आउट किया है। लिविंगस्टन को मुकेश कुमार ने एक बार, कुलदीप यादव ने एक बार और अक्षर पटेल ने एक बार आउट किया है। तो दो ये बात हो गई दोस्तों पंजाब किंग्स के बारे में। अब बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स के बारे में। दिल्ली कैपिटल्स के कैप्टन है ऋषभ पंत जो वापसी कर चुके हैं। पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर ओपन करेंगे। इनके अलावा मिचेल मार्श हैं, ऋषभ पंत हैं, ट्रिस्टन स्टब्स है, अक्षर पटेल है, ललित यादव है, कुलदीप यादव है, एनरिक नोर्जे, मुकेश कुमार और खलील अहमद। ये होगी दिल्ली कैपिटल्स की possible playing eleven. Impact player की दोस्तों अगर हम बात करें तो इंपैक्ट प्लेयर में शाई होप हो सकते हैं, अभिषेक पोरेल हो सकते हैं, यश ढुल हो सकते हैं, रिचर्डसन हो सकते हैं, ईशांत शर्मा हो सकते हैं। प्लेयर बैटल दोस्तों अगर हम बात करें तो पृथ्वी, इनका इकहत्तर मैचों में सोलह सौ चौरानवे रन है, चौबीस का एवरेज है। हेड टू हेड ठीक ठाक है, नौ मैचों में दो सौ तेरह रन है, सत्ताईस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म काफी बेकार है, इसलिए मुझे लगता है इनका जो स्कोर है सिलेक्शन परसेंटेज और भी कम होने वाला है। लेकिन लोग अगर इनको छोड़े तो आपको इनको पिक करना है, क्योंकि डेविड वार्नर को तो सब लेकर जाएंगे, पृथ्वी शॉ को बहुत कम लोग लेकर जाएंगे। और आपके लिए मौका है कि किसी किसी टीम में आप डेविड वार्नर को ड्रॉप करके, चांस बहुत बड़ा है, मैं ये नहीं कह रहा कि डेविड वार्नर को छोड़ना ठीक है, चांस बहुत बड़ा है, अगर ले सकते हो तो एक आध टीम में जरूर ट्राई करना, बाकी इनको आपको लेकर चलना है। और जिसमें आप डेविड वार्नर को लो उसमें पृथ्वी को थोड़ा साइड में ही करके चलना, क्योंकि एक विकेट मुझे लगता है कि जल्दी जाने वाला है दिल्ली कैपिटल्स का। डेविड वार्नर एक सौ छिहत्तर मैचों में छह हजार तीन सौ सत्तावन रन, इकतालीस के एवरेज है, सिलेक्शन परसेंटेज पिचानवे परसेंट है, पिचानवे परसेंट लोग इनको लेकर चलेंगे। हेड टू हेड काफी गजब का है, पच्चीस मैचों में इनके ग्यारह सौ पांच रन है, पचास का एवरेज है भाई साहब। और सेकंड और फर्स्ट दोनों में बहुत गजब का ये करते हैं। रिसेंटली फॉर्म भी इनका गजब का है, तो इनको आपको ट्राई करना है, लेकिन किसी एक ग्रैंड लीग टीम में जरूर इनको ड्रॉप करना। मैं भी चांस लूंगा, आप भी चांस ले लेना। नेक्स्ट टाइम मिचेल मार्श का है दोस्तों, अड़तीस मैचों में छह सौ पांच रन, सिलेक्शन परसेंटेज पिचानवे परसेंट, फिर से पांच मैचों में अट्ठानवे रन है, कोई रन तो इन्होंने ज्यादा नहीं बनाए हैं, लेकिन आपके लिए बता दूं अगर सेकंड बैटिंग करती है दिल्ली तो आप मिचेल मार्श को ड्रॉप कर सकते हैं। सेकंड में तीन मैचों में बीस रन सिर्फ इन्होंने बनाए हैं और एक भी विकेट नहीं निकाला है। ती दो मैचों में अठहत्तर रन फर्स्ट बैटिंग करते हुए दिल्ली में, अगर फर्स्ट बैटिंग करनी है तो मिचेल मार्श को ले सकते हैं। सेकंड अगर बैटिंग करती है दिल्ली कैपिटल, मिचेल मार्श को छोड़कर चांस ले लेना। ऋषभ पंत दोस्तों अट्ठानवे मैचों में अट्ठाईस सौ अड़तीस रन, पैंतीस के एवरेज है, छिहत्तर परसेंट सिलेक्शन परसेंटेज जाने वाला है ऋषभ पंत का। हेड टू हेड इनका काफी खराब है, बारह मैचों में सिर्फ एक सौ अस्सी रन है और सोलह का एवरेज है। काफी दिनों से क्रिकेट खेला नहीं है, तो ज्यादा टीमों में आपको इनको ड्रॉप करने के चलना है, बाकी एक दो महीने ट्राई भी कर लेना। नेक्स्ट टाइम ट्रिस्टन स्टब्स का, इनको सिलेक्शन परसेंटेज देखिए चार परसेंट। अगर आप ऋषभ पंत को ड्रॉप करके चांस ले रहे हो तो किसी ग्रैंड लीग टीम में टी स्टब्स को अपनी टीम में जरूर आपको ऐड करना है। ग्रैंड लीग टीम में ऐड करना है किसी एक दो टीम में, बाकी टीम में आप इन्हें ड्रॉप कर सकते हो। नेक्स्ट टाइम अक्षर पटेल का है, एक सौ छत्तीस मैच खेले हैं, चौदह सौ अठारह रन, एक सौ बारह विकेट है, सिलेक्शन परसेंटेज बहुत हैवी होने वाला है और आठ मैचों में ग्यारह विकेट है हेड टू हेड में। रिसेंटली फॉर्म भी इनका ठीक है, बैटिंग भी कर लेते हैं, तो अक्षर पटेल आपके लिए ठीक ठाक प्लेयर बन जाता है। नेक्स्ट टाइम है ललित यादव का, पच्चीस मैचों में दो सौ पचानवे रन, दस विकेट है, सिलेक्शन परसेंटेज दो, दो percent. Lalit Yadav grand league के मस्ट पिक है, की प्लेयर्स मैं आपसे कहूंगा कि ये की प्लेयर्स हैं ग्रैंड लीग के। आप सेफ टीम बनाकर खेल रहे हैं तो इनको छोड़ देना, अगर रिस्क की टीम बनाकर खेल रहे हैं तो इनको ले लेना। नेक्स्ट टाइम कुलदीप का है, इन्होंने आठ मैचों में आठ विकेट निकाले हैं। कुलदीप को तो आपको अपनी टीम में रखना है, बहुत अच्छी फॉर्म में है, लोग इन्हें मारेंगे तो मारने के चक्कर में आउट भी होंगे और इनको एक दो विकेट मिलना पक्का है। एनरिक नोर्जे चालीस मैचों में तिरपन विकेट, हेड टू हेड में तीन मैचों में सिर्फ तीन विकेट इनको मिले हैं। अब एनरिक नोर्जे को आप किसी किसी टीम में ट्राई कर लेना, किसी किसी टीम में इनको ट्राई करना है, बाकी इन्हें ड्रॉप कर सकते हैं। मुकेश कुमार दस मैचों में सात विकेट है, सिलेक्शन परसेंटेज छह परसेंट है। की प्लेयर है ग्रैंड लीग के, ग्रैंड लीग में आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं और जो सेफ बनाकर आपके लिए इन्हें ड्रॉप कर सकते हैं। खलील अहमद तैंतालीस मैचों में सत्तावन विकेट है दोस्तों, सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ दो परसेंट है। ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक है। ये बंदा नौ मैचों में ग्यारह विकेट निकाल भी चुका है इस टीम के खिलाफ, और इनको आपको टीम में रखना है, किसी टीम में रखना है, जरूर रखना है। किसी टीम में एनरिक नोर्जे को ले रहे हो तो इन्हें छोड़ देना, इनको ले रहे हो तो एनरिक नोर्जे को छोड़ देना, या किसी टीम में मुकेश कुमार को ट्राई कर लेना। स्टार्टिंग एंड डेथ ओवर्स की दोस्तों अगर हम बात करें, स्टार्टिंग में खलील अहमद, एनरिक नोर्जे, अक्षर पटेल, मुकेश कुमार कराएंगे। इनके बाद कुलदीप यादव, मुकेश कुमार, एनरिक नोर्जे और खलील अहमद बॉलिंग कराएंगे। प्लेयर बैटल दोस्तों अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं पृथ्वी शॉ को अर्शदीप ने एक बार आउट किया है, हर्षल पटेल ने एक बार, चाहर ने दो बार, सैम करन ने एक बार और बरार ने इनको एक बार आउट किया है। मिचेल मार्श को कगिसो रबाडा ने एक बार, हर्षल पटेल ने एक बार, चाहर ने इनको एक बार आउट किया है।
वहीं डेविड वार्नर को कगिसो रबाडा ने तीन बार, सैम करन ने दो बार, लिविंगस्टन ने एक बार, हरप्रीत बरार ने इनको एक बार आउट किया है। ऋषभ पंत को हर्षल पटेल ने एक बार, लिविंगस्टन ने इनको एक बार आउट किया है। अब इन सभी कॉम्बिनेशंस को देखते हुए मैंने आपके लिए दो ग्रैंड लीग की टीम बनाई है। पहली टीम दोस्तों आप देख सकते हैं, ये मेरी पहली टीम है जिसमें मैंने विकेट कीपर्स में ऋषभ पंत को लिया है। बैटर्स मैंने डेविड वार्नर को लिया है, शिखर धवन को लिया है, बेयरस्टो को लिया है। ऑलराउंडर्स में Mitchell Marsh, Axar Patel, Livingstone, Sam Curran को लिया है। बॉलर्स में Kuldeep Yadav, Kagiso Rabada, Anrich Nortje को मैंने यहाँ पर लिया है। ये मेरा पहला कॉम्बिनेशन है, इसमें मैंने मिचेल मार्श को कैप्टन, लिविंगस्टन को मैंने वॉइस कैप्टन बनाया है। वहीं दोस्तों ये मेरा दूसरा कॉम्बिनेशन है, इसमें मैंने ऋषभ पंत को ड्रॉप करके पी सिंह को, प्रभ सिमरन को मैंने लिया है विकेट कीपर, और बैटर्स मैंने डेविड वार्नर, शिखर धवन, पृथ्वी शॉ को भी ले लिया है। ऑलराउंडर्स में मिचेल मार्श, अक्षर पटेल, लिविंगस्टन और सैम करन को लिया है। बॉलर्स में हर्षल पटेल, मुकेश कुमार, अर्शदीप को मैंने लिया है। कैप्टन मैंने बनाया है डेविड को, वॉइस कैप्टन सैम करन को बनाया है। यह है मेरा दूसरा कॉम्बिनेशन। और इन दो कॉम्बिनेशन के अलावा मैं आपके लिए छह कॉम्बिनेशन देने वाला हूं, यानी कि चार कॉम्बिनेशन और आएंगे, वो टॉस के बाद हमारे टेलीग्राम पर आपको मिलेंगे। टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप ज्वाइन कर लेना, वहां पर मैं आपको लेटेस्ट अपडेट भी देता रहता हूं। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना तो बनता है। Thank you.